दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। उर्दू का एक शब्द है राय शुमारी। राय शुमारी का मतलब होता है राय जानना, सलाह लेना, राय पूछना कि आपकी क्या राय है। और आजकल ये शब्द बहुत चर्चाओं में है, चर्चाओं में तो बहुत लंबे समय से रहा है। तमाम राजनीतिक दल जब चुनाव आता है और चुनाव में टिकट वितरण की बातें चलती हैं तो वो राय शुमारी की बात किया करते हैं। कोई उसमें सर्वे की बात करता है, सर्वे का मायने भी राय शुमारी हुआ। कोई कार्यकर्ताओं की बात पूछने की बात करता है, उसका नाम भी राय शुमारी हुआ। यानी कि कांग्रेस पार्टी ने जो पिछला चुनाव हुआ, अभी हाल ही का लोकसभा चुनाव 2024 का, उसमें बात चली थी कि कांग्रेस ने सर्वे के आधार पर, सर्वे का मायने रायशुमारी, यानी कि रायशुमारी के आधार पर टिकट दिए। भारतीय जनता पार्टी 2019 में भी, 2014 में भी हर चुनाव में कहती है कि हम सर्वे के आधार पर, रायशुमारी के आधार पर टिकट देंगे। दिल्ली के जो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, उनकी पार्टी तो लगातार कहती है कि वो जनता से बिना पूछे, जनता से जाने बिना, रायशुमारी किए बिना कोई भी फैसला नहीं लेते, टिकट तो बड़ी बहुत दूर की बात है। अब वो रायशुमारी के तरीके बहुत हैं। रायशुमारी होता है वर्बली पूछ लेना, सर्वे जो चलते हैं विभिन्न प्राइवेट एजेंसीज के और फिर अपने संगठन के वो सर्वे कराना, उसके अंदर जाकर मैन टू मैन कुछ एक सैंपल लेकर कुछ लोगों से बात करना। भारतीय जनता पार्टी ने रायशुमारी का एक नया तरीका निकाला है, नया तरीका निकाला है। और रायशुमारी का तरीका वो है कि उन्होंने हर एक पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उनकी वोट बनाई है। आप सोचेंगे क्या, तो मैं आपको बता रहा हूं कि जो भारतीय जनता पार्टी ने जिला उनकी जो इकाई होती है उससे कार्यकर्ताओं के नाम लिए, उनकी वोट बनी और उनको फिर उनकी लिस्ट आई, मताधिकार का प्रयोग मिला और उन्होंने कल यानी कि बीते कल अपनी रायशुमारी की। पार्टी के जिला जो कार्यालय हैं, पलवल में ब्रिज मंडल जो कार्यालय है, ब्रिज कमल, फरीदाबाद में जो कार्यालय है भारतीय जनता पार्टी का, वहाँ पर भी, और इन दोनों जिलों के अंदर तो मैं बता रहा हूँ कि पलवल के अंदर जो रायशुमारी करने के लिए आए थे वो रोहतक के पूर्व सांसद डॉक्टर अरविंद शर्मा और गुरुग्राम से टिकट की बाट जो रहे जीएल शर्मा, ये दो नेता आए थे। और फरीदाबाद में सुरेंद्र पूनिया आए थे, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री हैं, और उनके साथ आए थे अरविंद कोहली, वो गुरुग्राम जिले के हैं और वो भी चुनाव प्रभारी लगाए गए हैं। ये नेता आए थे रायशुमारी के लिए। आपको बताऊं रायशुमारी में भाजपा ने वोट किस हिसाब से बनाए। मेरी भाजपा के फरीदाबाद जिला अध्यक्ष राजकुमार वोहरा से आज टेलीफोनिक बात हो रही थी, तो वो बता रहे थे कि जो रायशुमारी की गई, फरीदाबाद जिले के अंदर 20 मंडल आते हैं लगभग, जो उन्होंने बताया 20 मंडल हैं। और पलवल जिले के अंदर मैं आपसे कहूं तो पलवल जिले में 9 मंडल हैं। हथीन के अंदर 3 मंडल, 3 मंडल, पलवल जिले में 3 मंडल, होडल में। तो नौ मंडल टोटल वहाँ पर हैं और मंडल की जो कमेटी होती हैं, मंडल अध्यक्ष, मंडल के महामंत्री, मंडल के उपाध्यक्ष, मंडल का कोषाध्यक्ष, यानी कि 10-12 सदस्यों की कमेटी। तो एक तो वो हो गए, फिर जो जिले के पदाधिकारी हुए वो हो गए, फिर सक्रिय कार्यकर्ता हो गए। तो यानी कि पलवल जिले के अंदर तो एक एक विधानसभा क्षेत्र में लगभग 100-100 वोट थे। आपको मैं बताता चलूं कि इन वोटों को लेकर के वहां पर जूतम पैजार तक की स्थिति भी रही आपस में। मुंह बोली तो यानी कि कहा सुनी तो बहुत हुई, और कुछ बताते हैं फरीदाबाद भी ऐसा हुआ। अब जो मतदाता थे, जो वोटर थे, उनको तीन तीन नाम देने के लिए कहा गया कि आपकी पहली पसंद क्या है। मान लीजिए कि पलवल विधानसभा के लिए आपकी पहली पसंद कौन नेता है, दूसरी पसंद कौन नेता है, तीसरी पसंद कौन नेता है। ऐसे ही बाकी सभी विधानसभाओं में था। और मजे की बात यह है कि पार्टी के बड़े नेता अपने समर्थकों से कह रहे थे, भाई जो वोटिंग हो उसमें अपने लिए वोट ठीक डलवाना। अब बड़ी बात यहां आ जाती है दोस्तों कि ये जो राय शुमारी होती है, जो राय शुमारी की जा रही है, इसमें क्या कार्यकर्ताओं की बात को पूरा वजन मिलेगा या फिर क्या ये झुंझुना साबित हो सकता है कि भाई देखो हमने तो कहा था कि आपसे पूछ करके करेंगे, गुप्त मतदान हुआ, हमें पता नहीं किसने किसको वोट दिया। और पर मैं आपको जरूर बताता चलूं दोस्तों कि इस राय शुमारी के लिए भी पूरे जोर लगाए गए, पूरे नुक्ते आजमाए गए। बताया गया कि भैया तुम मेरे पक्ष में वोट देना, तुम कई तो नेताओं ने आप यहाँ तक माने कि अपने समर्थकों से कहा कि number one, number two, number three नाम एक ही देना, मेरा ही, मैं काला राम हूं और काला राम को वोट देनी है, और नंबर एक भी काला राम, नंबर दो भी काला राम, नंबर तीन भी काला राम, किसी और को चूज मत करना, चुनना मत किसी को भी। और कई नेता मैंने ऐसे भी नाम सुने जो ये कह रहे थे भैया मेरी एक पर्ची निकल जाए, एक नाम तो मेरा जरूर दे देना। कई नेता ऐसे थे कि जो सिफारिश कर रहे थे, कई नेता ऐसे थे लड़ाई झगड़ा हुआ कि भाई मेरे इन समर्थक का वोट क्यों नहीं आया, इनका नाम तो होना चाहिए था वोट के लिए। यानी कि ये रायशुमारी पे जो भारतीय जनता पार्टी में बात चली टिकट की, और रायशुमारी का जो नया तरीका ईजाद किया गया कि भाई गुप्त मतदान हो रहा है, एक मत पेटी यानी कि पीपा रखा गया और उस पर लिखा गया विधानसभा पलवल, विधानसभा होडल, विधानसभा हथीन, विधानसभा पृथला, विधानसभा एनआईटी, विधानसभा तिगांव, सभी जिलों में अलग अलग, और उन पेटियों के अंदर लोगों ने अपनी पसंद के वोट किए। अब बात ही आ जाती है दोस्तों कि अभी तो चुनाव शुरू होना है, और अब जब चुनाव शुरू होगा तो पार्टियों के अंदर इस समय चल रहा है दल बदल का खेल, अभी और जोर पकड़ेगा। आप यकीन मानिए कि कुरुक्षेत्र लोकसभा के लिए भी भारतीय जनता पार्टी ने क्या कोई रायशुमारी की होगी? और अगर की होगी तो फिर जब नवीन जिंदल के पार्टी में ना होते हुए भी क्या उनका नाम ऊपर आ गया होगा? और फिर क्या उस रायशुमारी के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी उनको इंपोर्ट करके लाई कांग्रेस से, भाई आप आ जाओ, आपको टिकट देनी है, रायशुमारी में आपका नाम आया है। कैसी बातें हैं, चाहे वो पार्टी कांग्रेस हो चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो। एक सर्वे प्राइवेट एजेंसीज द्वारा करवाया जाता है और मैं आपको बताऊं, एक सवाल खड़ा कर रहा हूं आपके सामने कि उस सर्वे के मायने क्या हो सकते हैं। उन सर्वेस को मैनेज किया जाता है, सर्वे करने वाले लोग मार्केट में होते हैं और वो कुछ लोगों के पास जाते हैं, वहां जा करके जिनसे मैनेजमेंट हो जाती है, जिनके साथ में डील हो जाती है, वो फिर पूछते हैं उसी का नाम ले दे करके। जैसे कहते हैं ना कि अंधा बांटे रेवड़ी और फिर अपने अपने को दे। तो जिस प्रकार से बात आती है कि भाई अगर किसी की कहीं सर्वे एजेंसीज की बात कर रहा हूँ मैं, इसमें रायशुमारी किसी पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, जो प्राइवेट एजेंसीज जो होती हैं सर्वे करने के लिए आती हैं, और आप ध्यान करें तो लोकसभा चुनाव में जब तमाम मीडिया हाउसेज ने जो रिजल्ट दिए थे तो हमने तब भी कहा था, सवाल खड़ा किया था कि आखिर आधार क्या है इन लोगों के पास में जिसके आधार पर वो कहते हैं कि अमुक पार्टी की इतनी सीट आ रही है। और वो सर्वे जो पिछली बार के जो भी हाल ही के लोकसभा चुनाव के, यानी कि जो 4 जून को परिणाम आए, उसके अंदर वो सर्वे औंधे मुंह गिरे थे। अब वही बात आ जाती है यहां कि मान लीजिए कि रायशुमारी में नाम रामलाल का पहले नंबर पर गया, लेकिन अगले आने वाले दिनों में दूसरी पार्टी से श्यामलाल जी पार्टी में आ जाते हैं, तो फिर क्या जरूरी नहीं है कि श्यामलाल जी को टिकट मिले? तो फिर इस रायशुमारी के मायने क्या? जो रायशुमारी की गई, जो मत डलवाए गए, वोट डलवाए गए, उसके मायने क्या? आपसे दोस्तों एक बात और शेयर करूं, और मैंने आपको एक पिछले एक वीडियो में कहा भी था कि राजनीति है। मैं आपसे वही शेयर करना चाह रहा हूं कि ये राजनीति है। राजनीति के अंदर तमाम प्रकार की डील हुआ करती हैं। नेता चुनाव जीतने के लिए, सांसद बनने के लिए, फिर विधायक बनने के लिए, फिर विधायक से नीचे ब्लॉक समिति, जिला परिषद, नगर परिषद, इनके पार्षद, नगर निगम, इनमें बनने के लिए ऊपर वाला नीचे वाले को, नीचे वाला नीचे वाले को, नीचे वाला नीचे वाले को तमाम प्रकार के लालच, लोभन और प्रलोभन देता है। हाथी पर बैठ कर के चुनाव लड़ने वाला, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं आपको एक, हाथी पर बैठकर चुनाव लड़ने वाला ऊंट वालों से कहता है कि भैया मुझे तुम यहाँ मदद करो, मैं तुम्हारी वहाँ मदद कर दूंगा, जबकि दोनों का कोई मेल नहीं होता। और फिर ऊंट वाला घोड़े वाले से कहता है आगे कि भाई तुम मेरी मदद करो, मैं तुम्हारे आगे मदद कर दूंगा। यानी कि एक प्रकार की कैसी डील हुआ करती है राजनीति के अंदर, और फिर ये डील अगर चलती हैं तो फिर उन रायशुमारी के क्या फ़ायदे हुए जो कार्यकर्ताओं से कराई जाती है। आपके सामने बड़ा सवाल मेरा यही है कि ये क्या रायशुमारी वाकई राय जानने के लिए होती है और या फिर कार्यकर्ताओं को झुंझुना दिया जाता है? क्या कार्यकर्ताओं की राह का, राय का जो दिया करते हैं, सलाह दिया करते हैं, उनका कोई मोल भी होता है और या फिर पार्टियों के आला कमान खुद बैठकर फैसले कर लेते हैं? आपको क्या लगता है कि अगर कार्यकर्ताओं की बात का मोल हुआ करता है, कार्यकर्ताओं की राय को महत्व दिया जाता है, तो फिर उसके लिए तरीका कौन सा ठीक है उनकी राय जानने का? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana. नमस्कार, धन्यवाद।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।